है हाई फ्रेंट्स तो आसे में स्टाट करें जा रहें नया चप्टर जिसका नाम है प्रोजेक्ट फाइनांस चीक है सो यह है चाप्टर निवर सेवन यह पूरा थेरोडिकल चाप्टर है ठीक है पहले इसका मैं आपको बेसिक बता दाओं अच्छा एस विज्वल पहले से अगा थैजिक लिए होता क्या है सी अभी इतना तो अपको सोग में आगा इच्छा एक लोन वन ली तो सर अपन जो नॉर्मल लोन लेते हैं और प्रोजेट फैस्ट में फोरक क्या है यह अगर आपको सोग में आ गया तो आगे बिरुको बदाना इजी हो जाएगा अपको जो नर्मल लून लेते हैं वो बेस्ट उन बैलेंशेट होता है, बेस्ट उन फिनेंशल पर्फॉरमस अफ दे इनकिंज परफॉर्मस सब्था है, प्रोजेट फिनेंसिंग इस नॉल बालेंशेट सुन बालेंशेट आप्रोच 뭔 फिनेंशेट नॉल जाच बेंगरारिक क्षेक that I'll take the decision क्या होता है क्या होता है तो कभी कि इस तरह कभी ऐनलेसिस किया जाता है यह फंडिंग है बस नॉर्मल जो ट्रेडिशनल फंडिंग का जो फंडामेंटल से एंड प्रोजेट फैनसिंग का जो फंडामेंटल वो पूरा अलग लगे तो इस चप्टर में बढ़ने वाले कि प्रोजेट फ्रेंस होता क्या है उसके क्या-क्या स्टेप से प्रोजेट कैसे सिलिट किये जाते है तो पूरा पूरा थेरोटिकल चप्टर जो टेकिनल चप्टर थे अपने पूरे खतम कर दे इसके वाद एफम में जो भी दो-तीन चप चाप्टर दिया है जो लास्ट चाप्टर पूरे question answer से अभी अपना pattern mcq है तो mcq में इतने बड़े questions नियाएंगे फिर भी मैंने हरे चाप्टर में अलगलग questions solve करके लिये तो चाप्टर में cover नहीं करने वाला हूं it is for your practice बढ़े बहुत बड़े-बड़े questions दी है यह जो नियूज से यह था तो इनिचली वह थेरी पैटन था question answer format में था तो उसके लिए बड़ाबर था बड़ा भी वह mcq format में चला गया है तो mcq में इतने बड़े questions नहीं आएंगे इसलिए वह चाप्टर में नहीं किया बड़ आप चाहे तो गर पर इसको प्रैक्टिस करने वाले है what is project finance project finance is a funding of long term infrastructure question for mcq industrial project public services using a non-recourse or limited resource financial structure or debt equity used to finance project are paid back from the cash flow generated by the project जो मैंने कहा था या पर balance sheet फे फोकॉस नहीं किया जाता है उससे जो cash flow generate होगा उसके basis पे आपन पूरे decisions लेते हैं and accordingly funding किया जाता है ठीक है चलो देखते है नो steps in project finance तो यह मैंने steps दी है पहला है feasibility study project planning project report project appraisal definitive agreement disbursement of funds and utilization of report to the bank तो यह पूरा step best step अपने करके पढ़ने वाले है ठीक है चलो देखते है पहला feasibility study नो सब facility study होता क्या है simple बताऊंगा यह project जिसका अपन funding कर रहे है यह सही project है कि अपने इसको जानने की कोशिश करें क्योंकि अपने इसको बहुत सारा पैसा लगाने वाले हैं और यह long term project है तो इसका impact company को भी बूरा होगा एं जो बंदा technical analysis, legal analysis करें ना देखो क्या है मतलब यह project successfully complete करने के लिए क्या-क्या resources required है यह अपन पूरा analysis करेंगे और अगर आगे है तो यह अपन आगे जाएंगे a visibility study is an analysis that takes all of the project relevant factors taken into account including economic, technical, legal, scheduling, consideration to ascertain likelihood of completion of project successfully मतलब project complete होने के लिए क्या-क्या factors required है और आपने पास कितने available है वो आपने को देखना जरूरी है करेंगे तो यह पहला था उसकोल थे feasibility study देखो इटेक्स into account all offer projects relevant factors economic, technical, legal and scheduling consideration to ascertain the likelihood of completing the project मतलब यह प्रोजेट फिजिबल है क्या complete करना एपर एजमपल मेरी इच्छा है कि में मोबाल मनाओ मेरे को funding मिल सकता है बट इतना funding मिलेगा क्या and mobile बनाने के लिए कितना technical requirement है कितने legal sanction लेने पड़ेंगे यह मेरे लिए practically possible लई है मतलब कभी कभी ऐसा भी हो सकता है कि आपके funds है पर यह resources होना भी जरूरी है खाली पैसा हो कि नहीं चलेगा अकल होना भी जरूरी है तो मेरे पास तेली कॉम सेक्टर का कुछ भी टेकनिकल नॉलेज नहीं है लीगल पॉसिविली नहीं और इतने बड़े ओंपिडेटर से इंके सथ फाइट करना गवर्मेंट के पॉलिशिस को मैनेज करना इतना वड़ासान काम नहीं है करें तो यह प्रैक्टिकली फिजिवल नहीं है तो जब वह बंदा पैसे देगा वह यह भी चेक करेंगा कि आप के पिलो कि यह प्रोजेट कमेट करने के लिए दूसरा मार्केट विजिवलिटी सिंबल और मार्केट विजिवलिटी रम आप जो बिजिस कर रिजार रहना उसको मैं फर्णिं करने वाला उस प्रोड को तना डिमांड है के ने क्योंकि मैंन आपको फंदिंग तो कर दिया लिकन अगर आपको तना रिक्वाइड सेल नहीं हुआ आपको तना प्रोफिट नहीं मिला तो आपको लोन रिपे नहीं कर पाऊगे करेट नहीं और मेरे को जो मेन इंक मैं इंट्रेस इंक वो नहीं मिलेगा अ स्टुडी इस कंडेक्ट तो एवल्यूएट विजर पोटेंशल दिमांड फॉर्स अप्रोड प्रोडॉड्स आर देर विदिन और आउटसर कंट्री करेट ना तो आपने पोड़ों को डिमांड कितना रेगों एनलेस किया जाएगा तीसरा इसमें है टेक्निकल विजिबिटी स्टुडी अप टेक्निकल आश्पर मंतर जो मनें कहा कि अगर मेरे को मोबल का बिजने स्टार्ट करना है त तो खाले पैसा हो की नहीं चले आपने बास अपने को उसका और टेक्निकल नॉलेज भी होना जरूरी है देखो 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 टेक्निकल आस्पेट इंक्लिट्स अंडरलेंग किया जाए वाइबल टेक्नोलोजी इस अल्टरनेटिव अबलेबिलिटी आफ रह मत्रिल अदर रिसोर्सेश पॉड़क मेस पॉड़क कोस्ट कापस्टीट उडलेशन एंड एन्वार्मेंटल फैक्टर्स यह सभी फैक्टर का आपको एनलिस करना पड़ेगा तब यह हो पाएगा करेट ना देन फिनेंशल बिजलिटी सबसे इंपोर्टेंट उसमें क्या होगा फिनेंश के लिए फर्णिंग ले रहे हो वह बिजनेसमें अमको फायदा कितना मिले अवे फायदा दो चीजम पर रहता नहीं दिफरेंस बीटमट्रेंट उडार्वस्टी सब्स माइनगे बिजिदेंग सुटाकर कितना प्राफिट मिलेगा अभी एक्स नमबर अफ आपने गोर्मेंट को पुलिसे चेंज भी हो सकता है इसा हो सकता है दरिक वाइड डिटिल अनलेसिस अप्रोजेक्शन अप्राइज आप इनपूर्ट देख वह दिया है अची कि अची है आप फंडिंग कहां से लोगे लिपिमेंट शोल कैसा होना चीह फिनेंशल फोरकास्ट रिस्क इतना उसमें इन वाल्डे यह सब आनलेसिस किया जाएगा तो यह पहला था फिजबिटी श्टडी फिजबिटी फिल्बिटी में तीन होते हैं क्या तीन technical feasibility and financial feasibility चला पने एक चाट बना दे फटाफुट heading लिखो steps in project finance लिखो कि अच्छा वे काम करते हैं पहला पन कौन सा कर रहे है कि पहला पन ने किया feasibility study है इसमें अपनने तीन पड़े feasibility ब्रह ना कौन से दिन market technical financial so market visibility financial feasibility and technical feasibility एक तीन अपने देखें अच्छा मार्केट में क्या क्या देखने अपने को demand and supply लिखो so market map लिखना है demand and supply position टेकनिकल लिखने है लिखो टेकनिकल वेसिविलिटी में टेकनलोजी एंड ऐसे लिखो अबलेबिलिटी ओफ रिसोर्स इस एन टेकनिक लिख टेकनिकल्स के लिए कितना चाहिए और उसके लिए जो रिक्वाइड रिसोर्सेस है वह अबलेबल है या नहीं है और सब्सक्राइब किया आपने को तीन जाज़े प्राइज फिनैंसिंग मिक्स इंपट आपूट रिशो लिखो इंपूट एंड आउट पूट इंपूट आपूट आप्ट पूट इंपूट आपूट आप्ट प्रइज कि फाइनन्सिंग मिक्स रिपेमेंट शेडियूल यह चीज अपने को देखना है चाहिए तो यह अपने पहला स्टेप कम लिट किया फिजिपलिटी उसमें तीन अपने एस्पेट का और करेंगे एक मार्केट फिजिबिटी दूसरा टेकिनिकल फिजिबिटी इन तिसरा फिरेंशल प्रिशिबिटी ल लाउन करना इसलिए मैं को में पॉंट स्केरे रहा हूं चलो फॉटा पर लिख़र अपना आगवरते हैं अ अ डिखलो फिट अवर्ट कि आगे कि नेक्स्ट जो सेकंड स्टेप है वह है प्रोजेट प्लैनिंग तो पहला ऑन पर देखो कि प्रोजेट फीजिबल है के नहीं अगर फिजिबल है इन तरम्स अब आल एस्पेक्ट टेकनिकल गवर्मेंट लीगल फिनेंशियल तो फिर आगे बढ़ के प्रोजेट के वेड Quinani result in departure project planning define the project activity and in product that will be perform and describe how the active to be accomplished the purpose of project planning is to define each major risk estimate the time and resources required provider framework for the management review and control बतलब कहा है कि कि इस chicky is a pandemic कि इसका execution कैसे करना है इस नदिंग बड फ्रोजेट प्लानिग जैसेおडब मytyy जता हना न और ये प्लांग ओल्ड का मतलब क्या है मैं कम्पनी को देखकेठ ऐसा कि कुसको कुछ कम्यät करना है कितने समय में complete करना है वैसे हैं करते हैं आडिट प्लानिंग वैसे ही आप है project planning तो start to end यह project complete करने को कितना समय लगेगा उसका allocation of work कैसे करना है यह सब इसमें रहेगा तो यह point highlight करना define each major tax मतलब इसमें क्या क्या आपको activity steps करना है फिर buying of machinery हो सकता है एन एन employee को training लेना हो सकता है मार्केटिंग है finance activity है product launch है सब कुछ है estimate time and resource required कितने समय में project complete करना है और फिर उसको जो अपने plan किया है वह और एक नहीं हो रहा है उसके प्रॉपर management reporting system चाहिए और उसका review का भी system होना ज़रूरी है ताकि जो भी चीज़े गलत हो रही है इसको improve कैसे करें जबन देखेंगे और अगर अच्छी चीज़े हो रही है और इसको improve कैसे किया जाए यह हम चेक कर सकते है कि नप्रॉजर्ट मैं क्याकर इन वाल देखो the specific work to perform and the goals that define and bind the project मतलब कौन सा काम कौन गरेगा मतला इंफ्रासरक्चर का जैसे बड़े बड़े कपने मेन अज यह उते हैं तो पूरे कम निमें जो भी इंफ्रासरक्चर बनेगा वह पूरा हुई देखता है तो यहाँ पर आपको हरेक बंदे को responsibility allocate करने, assign करने पड़ेगी, ये काम तू देखेगा, ये काम तू देखेगा, ताकि उसको, सवज में है कि इसको क्या करना है, that define and bind the project, estimate the, estimate to be documented for planning, tracking and controlling the project, an estimation मनाओ, कि estimation मतला पर इसमें standard set करेंगे, कि इतना इतना समय में काम होना चाहिए, कि इतना खर्चा होना चाहिए, इतना output होना चाहिए, उसको अपन एक्च्छल के साथ compare करेंगे, ताकि जो गलत हो रहे, deviations अपने को पता चलेंगे, commitments that are planned, documented and agreed by, मतलब यहापे है, fixing of responsibility, एक ग्रुप को एक टास दिया, तो उन्होंने उसको complete करना है, and project alternative assumptions and constraint, yes, already मतलब, अगर कोई particular अपना planning फिल हो गया, तो plan भी ready होना चाहिए, कौन से assumptions के basis पर हम यह काम करने जा रहे है, क्या क्या उसमें constraint है, कभी कभी finance constraint रहता है, कभी technical resource constraint रहता है, कभी human resource constraint रहता है, government policy control रहता है, environment concerned हो सकता है, तो concern can be different, जो आपके project को affect करते हैं, वो आपने को देखना है, करे ना, तो यह इसमें दिया है, चाहिए, तो इन simple word project planning होता है, start to end, अपने को project execute करने के लिए, क्या क्या चाहिए, हर एक काम को एक आदमी को define करो, उसका goal set करो, और उसका performance review करो, बस यह सब आपको करना है, now next, importance of, वह इंपर्ट पॉइन गंडी चल रहा है, importance of project plan, project planning होता है, it's a formal approved document that is used to manage and control a project, बाले यह project आगे कैसे लिके जाएंगे, यह एक पर अगर plan fix हुआ, जैसे जब बिल्दिंग मनता है, बिल्दिंग का plan पहले ही final होता है, ताकि वहाँ पर जितने भी लोग काम करने, उनको पता है कि यहाँ पर यही चीज़ बनने वाले, यहाँ पर यही बनेगा, यहाँ पर यही बनेगा, ताकि सब लोग एक ही direction में आगे चड़ते हैं, ताकि सब्सक्या बनेगा, इसको क्या है, The information associated with the plan, is was as a project moves to its various stages and needs to be updated, new information unfold about the project, इस उसमें नहीं चीज़ें मिलते हैं तुसमें आपको अड़ करना है आप जब आर्गेडिक्ट जो हता है वो बिल्डिंग का प्लान बनाता है ऐसा ज़ोरी नहीं कि प्लान के बद वह तरह से एक्सिक्रीट और होते हैं तो उसको इनक्रबिट करना प्रोजेंट में and accordingly next time उसको changes भी करने पड़ते है मतलब यह plan जो है यह initially it's a formal document which will give you guideline but जैसे आप काम करने लोगेगे उसमें भी आप changes as per requirement कर सकते हो देखो steps in project planning process तो आप यह steps पर ड्रेस में क्या क्या करना पर बहुत सिपल है पहला define the technical approach used to solve problem define the sequence of tasks to be performed मतलब जब यह building मनता है ना तो पहले foundation होगा पहले खड़ा बना जाएगा फिर foundation होगा फिर plinth मतलब पार्किंग तक काम होगा उसके बाद floor बढ़ा जाएंगे फिर wall बनाएंगे फिर tiling काम होगा फिर electric काम होगा फिर दरवाजे फिट होंगे है ऐसा हर एक प्रोजेट के लाफ फ्लो रहता है तो यहां पर भी वैसे फ्लो ना चाहिए डिफाइंदे डिपेंडेंस रिलेशन बिट्विन टास हाँ डिपेंडेंस इसी का मतलब क्या दोनों काम एक दुसरे चाहिए जुड़ा हूआ है अगर डिपेंडेंस इमतलब क्या जो दो टास हो रहे है अगर वह एक दुसरे से करेंगे तुन दोनों को पता होना चाहिए उन दोनों में प्रॉपर कॉर्डिनेशन चाहिए है करेट ना तो यह इंपोर्टन है एस्टिमेंट रिसोसे रिक्वाइट टू फॉर इस टास्क शेडूल ऑल टास्ट वी परफॉर्म डिफाइन बजेट फॉर परफॉर्मिंग टास्ट बजर मिलब कॉस्ट कंस्रेंट डिफाइन ऑर्गनेशन उस्ट एक्जिग्ट करते हैं या फिर बाहर के लोग भी उसको एक सब्सक्राइब करते हैं डिफाइन दो प्रोसेज यूस फॉर स्पेसिफाइग एन कंट्रोलिंग दो रिक्वारमेंट्स यह भी है यह सब चीज़ें आपने को करना है बस एक बार पढ़कर रखना है अगेन पूरा थेरोटिकल चाप्टर है उसमें कुछ भी असस टेक्निक है बस उसमें जो कुछ नए पॉइंट से मैं आपको बताऊंगा अधर्वाइस इस वेरी इजी चाप्टर तो आपको बहुत हो सकता है बड़ कुछ इलाज नहीं मेरा काम आपको पढ़ाना है एक बार मेरे साथ पढ़ लेना बाद में आप शॉटकट से कर लेना उसको ठीक है और इसमें हाँ अभी देखो अभी प्रोजेक्ट प्लेनिंग को तीन पार्ट में इसमें डिवाड किया है पहला स्टेडेजिक प्लानिंग कॉंसेप्ट डेफिनेशन एंड प्लानिंग रिस्क आईडी करेट ना मतलब क्या देखो बता दो क्या करके अच्छा यह हाटा दॉप अभी देखो अभी इसमें क्या है बेसिकली अभी क्या है सेबस्टेप्स इन प्रोजिल प्लानिंग यह जो स्टेप्स दी है न उसको तीन पार्ट में बस डिफाइन के बागी कुछ निए अलग लग किया है मतलब इसमें स्टेडिजिब लेंग बिजनेस नीड सबसे बड़ा प्लानिंग है मैं जो भी कम एक्जूट करने जा रहा हूँ उसके लिए आपने पास रिक्वाइड रिसोर्सेज चाहिए रिक्वाइड टेक्निकल सपोर्ट होना जरूरी है फिनांस होना जरूरी है और बिजनेस को अब्जेक्टिव क्या है यह चार चीजे क्ल अब ही इसमें आपको जो में मेरे में बता था आपको यह आप पढ़ लेना बस अब बतलब क्या है अभी स्ट्रेजिश प्लानी होने के बाद प्रोजेट को आगे कैसे लेके जाने फॉर एक्जेम्पल जिसमें क्या दिया मैं आपको बदाता हूं और लेट्से मेरे को को य बनाना है लेट से में आपको और सिंपल एक्जामल देता हूं मेरे फस्टों से यह एक चीज में खुद बना सकता हूं या भार से खरिश सकता हूं तो मेरे लिए कौन सो अप्शन बेटर रेगा मैं खर देऊंगा तो कोस्कितना आएगा मैं भारस से लूंगा मतलब खुद बनाऊंगा तो कॉस्कितना आएगा इस सब्सक्राइब के डिटेल एनलेसिस या उसको लड़े कॉंसेट डेफिनेशन करें ना मतलब देखो प्रोजेट कैटरेशन मतलब क्या है और बेस्टान रिस्क बेस्टान फाइनसिंग या बेस्टान टेक्निकल रिक्वार्मेंट प टेक्नोलोज अपने पास क्या है वो देखा जाता है को सब्सक्राइब कुछ भी काम को नहीं बस पहले इंपोर्टेंट है देन बैनिंग श्तेटमेंट टवल्क प्लैंग मतलब या प्याप एक्शल एक्ट्वाइशन इस टर्ट होगा बंद ये बड़ा प्लेंग देटाइश अप्लेंग श्कोट डिपार्मेंट वाईज या चोटे लेपने ब्रेक किया है और उसका सब्लेनिंग किया अन अभी य एन अप्लाइनिंग रिस्क देगो स्टेटमेंट अब वोक और साइट रिटेल एसेट रिटेल रिस्क एक मंदी घड़ बड़ हो गया है और रिस्क एसल प्री प्रॉजेक्ट टीम और वैंशन प्रोजेट बचल एस्टेमेट टाइम फ्रेम की शुडूल अभी इसमें क्या क्या इंपॉर्ट में आपको था तो बहुत सरे टेकिनिकल रिवर्ट से जो आपने को जानने की जरूत नहीं है मैं जो आपको बता रहा है आप उस पे टिक करके रखने ना स्टेटमेंट डव वर्क मतलब यहाँ पर अपन एक्जिविशन करेंगे तो यहाँ पर जो काम उसको स्मॉल स्टेप्स में ब्रेक किया जाएगा जो प्रोजेट उसको होता है ठीम मैनेजर्स बनाए जाएंगे एंड उस टीम को वह हैंडल करेगा उसको जेप्रोजेट मैनेजर म्हां एक का काम भी डिफाइन होगा एनिज़ टीम मैनेजर अनिट टे मेनेजट इन टार टीम माइल स्टोन्स डिफाइन के जाएंगे हर एक प्रोजेक्ट टीम के लिए कि आपको इस प्रोजेक्ट में यह आपका माइल सुने और यह आपको इतने दिन में अचीफ करना है उसके बाद बस बाक्यों कुछ जानने की ज़रूत नहीं है तो इन सिंपल वर्ट्स पहला जो प्लानिंग है स्ट्राइजिक प्लानिंग यह टॉप मेनेजमेंट करता है जो कॉंसेप्ट डेफिनिशन जो सेकंड स्टेप है उसमें उसको छोटो छोटे टास्क में डिवाड किया जाता है लंड यहां पर प्लैनिग रिस पे प्लैनिग रिस आएटी करके लिए यह पर उसको एक्जिबीइट की आ जाता है तो एक्जिउटिन लिए फर्दर कश्टिप ले जाएंगे उस बड़ आ लगों DPी Marge जाएंगे टीम मेनेजर सेंगे प्रोजिक मेनेजर सेंगे जो डिशन आपको टासरिया जेगा आपके लिए एक मैंस्टेक जिए जाएगा जिस बाइस में परना परफॉर्मंस क्या ओगा एनल्स होगा next then project startup performance and project close out now एक में बलता हुँ नहीं startup मतलब यह execution हो गया execution होने के बाद चार चीज़ आपको एडिटिफाय करना है कि अपने जो प्लान किया दो प्रोजेट अपने एक्जीकूट कर रहे वो प्रोजेट कम्रेट करने के लिए कितना समय लगेगा करें ना देन सी ऊपर के जो दो स्टेप से यहां पर यहां पर ने खली ऑन पेपर प्लानिंग किया था जो ऑन पर प्लान कर रहे है उसका एक्जीकूशन वैसे वह उसके गैरेंटी नहीं है तो डिटेल प्रोजेश्च रूल का मतलब वही है कि आपने जो एक्जीकूशन स्ट प्राट किया उस बैसे प्राइड आता है जैसे फर एक्जंबल हम जब और अडिट करने जाते है ऑन पेपर प्लानिंग होता है पर जब काम करने लगते तो सब्सक्राइब किसमें अंदर और गड़ बड़े और कच्रा वरके रखाया क्लाइड ने तो टेक्समोर तो इस बे मतलब है आप हरे का पर पर फिल यूट करौ आपने जो समुपर के दो स्टेफ्स में आपने हरेको टार्गेट सेट या था हरamı के लिए माइल स्टोन सेट के दे वो इसके सब से उनका काम कितना हो रहा है वो डिफाइन करो उनको रिवाड दो नहीं हो रहे तो फिर बताओ क्या करना है तो यह देखो दिया है current estimate to complete plan versus actual schedule plan versus actual staffing कितने उस हुआ है requirement कितने चेंज हुआ है जैसे अपने प्लान किया ता उसके सब से हुआ है या कुछ अलगी हुआ है बस इतना ही है लास्ट जो मैंने कहा था आवर दो जिन्हों ने अच्छा काम किया जिन्हों ने टामली कम्रेट किया उस टिम को आवर दो फाइल पॉस्टिंग निकोल कितना हुआ है करें न बस एन प्रोजेट को क्लोज करो तो यह उसके स्टेप से यह डाइग्राम इतना इंपोर्टन नी पस एक जनरल दिया मेन आपको इसले पड़ा दिया आव इसको एक बर पड़के छोड़ देना the plan define the object of the project and the approach to be taken and the commitment being assumed the project plan evolves through is early stage and by the time project is ready to begin project execution contain the detail required to successfully complete the project then when implementation begin the plan is updated as a quality a simple day which company available abyss manna age open a diagram but a was covered detail format mini chidiya hey they go pela planning the planning in the concept phase but not merely the mark me kuch hey and approach the planning come out of care peri made about my idea on a chicken so which to be car nachi to video is it is in starting only general information available about the project but planning in the concept phase the it is important to capture information for the planning phase how much the planning in concept is mother pellet course identity or general thinking that we may require a game record kya karna hai to us give us your thinking of also will the concept is in this stage the focus on planning is on current number concept phase may focus kis per a planning ka a champion joe part of a project planning a part of the project planning the project definition and the getting the proper project getting the project underway how much exactly have no project define for and define funding what project ko agiliki janically kya karikwa do define for a strategy for deriving solution for stated goals taken a problem being addressed by the project clearly stated I'm in the question which issue are I do start clarity on a the project goals and object to identify sense and theory the success character for the project but not many of kata ki uske milestone state karo project something go achieve kya karnao deko as a mission constraint risk that apply to project are defined without description of this concept information the computer project was difficult throughout the result of technology assessment as documented as the eye well the technology technology kya karo to your playlist me gonna concept johay planning the concept is ka matlab kya ki merah pas idea bhi hai mero ko pata ki exactly me ko kongsa project karna hai to us main planning by like on sub planning on a channel and the I am kya bako project define koro strategy decide koro strategy matlab a ko jo achieve karna hai us ke liek requirement karek na karek na kya kya problem as a the planning the planning the planning stage the project plan is completed in project planning and there is identification stage of the project for large project this stage may be run as a mini project with a team of people dedicated performing the efforts but other mika hai for very small project the plan may be developed by a group of people as a part-time job since various skill sets are required to complete successful project it is difficult task for one person to develop entire plan during this projected details of plan determine and approach is defined the full project plan is developed but love yaha pekish is unbred my up everyone for a project plan ready card thing is the full project plan is developed was it not for them right now you open the palace to make you backy basement go the office company a unit that you have team work koro and kore team kesaat up full project and developer you have a bunny kya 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 requirement day well project ka clarity liya fringe is open a company a strategy define kya goal define kya us ke baad next step project planning karna hai actually project planning palio that us ke basis pay strategy over decide hota hai oh no the other full the project plan is full is then developed then developed ticket well actually or nobody a project ka pura planning karo abhi planning kong kar saakta hai jing kya was so technical knowledge a joe future of estimate kar saakta woi lokar saakta hai the planning will falling element a brief summary project but there is a project planning karna hai to plan kilek report banana padega to palace click summary raga work breakdown structure project kitnay face ben kambi loka this is a construction mode an apple yoga phiri yoga phiri yoga a project or recent chart a schedule approach manu school school your old task charter the concert up kamoka जैसे आप फ्लैट बुक करते हैं बिल्ट रापको बताता है कि यहां ता कितना कम भी दोगा वहां ता कितना कम भी दोगा तो यह से आपको वर्क शेडूलिंग करना पड़ेगा इडिन्टिफाइड रिस्क बजेट सेमें से बार बार एक चीज़ रिपट हो रहा है समर्य प् कंफिगरेशन आफ मैनेजमेंट प्रोसेश तो भी यूस्ट यह कुछ काम कर नहीं है बस यह था दूसरा अभी तिसरा प्लैनिंग इन दफ प्रोजेक्ट स्टार्ट अब स्टेज तो यह अलग अलग बस इसमें प्रोजेट प्लैनिंग ही दिया है फुरा अभी देखो एक म प्रोजेट प्लैनिंग में ही अपन है प्रोजेट प्लैनिंग में अपन ने क्या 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 कम्प्रिट किया है पहले अपन दिखा कि प्रोजेट प्लैनिंग में क्या क्या इंक्लूट रहता है सेकंड उसका इंपोर्टन्स देखा तिसरा स्टेप्स देखा यह स्टेप्स क कौन सा किया planning the concept fits concept मतलब बस पहले आइडिया होना चाहिए कौन से प्रोजेट में फिर को काम करना है कि planning stage का मतलब execution है और इसमें और दो step से planning in the project startup stage and planning in the project execution stage मतलब हर एक stage प्लानिंग करना ही पड़ता है मतलब जो आइडिया उसको इवेलेट करने के लिए प्लान करना पड़ता है फिर एक बर सॉट आउट किया तो उसको execution के लिए प्लान करना पड़ता है ओके आगे बढ़ता है अब इसमें फूर्थ यह है फिप्ट प्लानिंग इन द प्रोजेक्ट क्लोज आउ स्टेज्च को क्लोज के से करना है इतना है दब यह बी में इतना है इतना बड़ा चाप्टर है चलो तो अब आपन देखते भी क्या है प्लानिंग इन दस्टार्ट अब स्टेज अब इनिशली जब पूर इसे स्टार्ट होगा जैसे फॉर एग्जम्बल में मेरा नया ओफिस टार्ट कर रहा हूं तो आफिस टार्ट करते समय में मेरे को पहले पूरा इंफ्रास्ट्रेक्टर सेट करना पड़ेगा ऑफिस आग we του formalize familize the team with the element of plan and requirement of system specific work package detail andildон specify the activity being performed by the team as well as the cost schedule associated with these activities तो सबसे पहला काम को स्मय जब सा вас अब ऱुगा तो पहले पहले team को मिला घर टेम को बिलाओ करेंब गरिद नंगों को बताउ को कोन सा काम परफां करना एक इतने समयgeं करना है और इसके ओपर इतना खर्चा नहीं जाना चाहिए है बस यहीं काम है बाकी कुछ भी नहीं बाकी मैं पढ़ रहा हूँ बढ़ कुछ काम का नहीं है यह नहीं पढ़ा तो भी चलने हो चोड़ दो और लास्ट एक्जीकुशन मतलब भी अपन प्रॉपर एक्जीकुट कर रहे है फिर्स यह हो गया स्टार्ट अप से जोगा फिर अपन एक्ट्वल एक्ट्विशन में आ गए सब रिसोर्सेस रेडी है बिल्लिंग मन के रेडी है मशिन आ गए प्लैनिंग इन देग्जिशन स् है क्योंकि अपन अपने जो एस्टिमेट्स कि है अगर उसके सबसे प्रोजेक्ट नहीं चल रहा है वह आफ्ट्रेक हो रहा है अपने गोल्स अचिव नहीं हो रहा है तो नैचली कॉस्ट बढ़ेगा एंद प्रॉफिटबिलिटी क्या होगा कम होगा देखो क्या दिया है इ प्रॉफिटेटर का स्ट्रेटीज बदलता है तो एकटिंगली मेरे को भी मेरे बिजनस पैन बदलने पड़ते है तो ही दिया है रिप्लानिंग दस नोट नेसिसरील मेंस दो प्रोजेक्ट प्लिस इंट्रबल हां तो रिप्लानिंग करना पड़ता है जैसे फॉर अब लेरा माँ को तो एवन दूरिं एक्जुशन स्टेज ऐसे चीज़ एसे चींज इस होते है जिसके ऐसे मेजर डिसन लेन पड़ते हैं अब अब लुट नहीं होना चीज़ दो इंटरनल चीज़ है तो करने पड़े गारवार लेकिन दू टू इंटरनल चीज़े के वजह से रिप्लानिंग करना पड़ रहा है मतलब गड़ ए मनलब मैनेजमेंट के पॉलिश इस क्लिर नियर गोल बाल बार रिवाइन हो रहा है प्रोजेक टीम चेंज हो रहा है मतलब नहीं है तो जो इंटरनल चीज़ है नहीं आधलिस वह थोड़ेवो श्तेवल होना चीज़े एक्सनल जीज़ आपने आत्मी नहीं है तो बाहर मार्केट में जितनी वहार भी चेंज़े उगा उसको जो जो इंपैट होगा आपने पढ़ेंगे बट इंटरनल रिप्लानिंग बारबर हो गया तो टाइम जाएगा कॉस्ट बढ़ेगा एंड फिर नुक्सान होगा प्लास्ट ए प्लानिंग इन प्रोजेट लोग जाउट स्टेज बस अभी स्में क्या है मलें अपने प्रोजेट का अबजिक्टिव अच्छिव किया उसको क्लोज के से करना है जो जो रिसर्श इक वर्ट निया जैसे इंफ्रसेक्टर पने लिए उसको बेज दो भी दिया तो तो क्या करने हो आपके उपर है करेट ना डिपेंड्स अभी कुछ कंपरी उसको आगे यूज करते हैं या किसी दूसरे को बेज देते हैं तो या तो उसको बेज दो या फिर मतला उसमें से करना है वो भी डिसेट करना पड़ेगा क्योंकि उसके भी कॉस्ट असोशेटर है प्रोजेट खतम होगे आपने उसमें से एक्जिट ही नहीं क्या तो उसके जो फिक्स का से रिकरिंग कॉस्ट हो आएंगे या तो फिर आगे किसी को बेज दो या उसको बेज के बाहर निकोलो क्वरों में से करना अबने को तो यह पांच प्लाइनिंग प्रोजेट प्लानिंग में थे कितने थे पाँच बस इन जनल दिया एक बार पढ़के छोड़ दो तो दूसरा आपने क्या पढ़ा लिखो एडिंग प्रोजेट प्लाइनिंग कि इसमें जो पांच इंपोर्टेंट वहीं में लिखने वालो बाकिए ठीक है असा प्लाइनिंग में क्या होता है डिफाइन मेजर टास्क एस्टिमेट टाइम एन रिसॉर्स इस रिक्वाइड करेट ना अजो उसमें प्लाइनिंग में पहला कौन सा है कॉंसेप्ट फेट्स प्लाइनिंग स्टेच पहला अपने गाता का थेसिव थेस्ट प्लाइनिंग थेस्टाइब। खूश्च एच एसिवेश्ट इंग कोई ओंड में प्लाइनिक टास्टूण अजल में व्यक। ओंड aja है कॉंड़ के तो तो स्टेज मतलब ने को आप पहले बैसिक आई डेवलेप करना की कौन सा प्रोचेट हमें लेना है ब्लाइनिंग फेस का मतलब क्या बैसिक काम करो लॉंग टर्ब उसके गोल डिफाइन करो को स्टार्ट अब मतलब एक्जीक्विशन वाल वूस बड़े काम को छोटे पार्ट में डिवाड करो फिर एक्जुक्षिशन करो एंड लास्ट क्लोजिंग तो यह प्रोजेक्ट प्लाइन को अलब स्टार्ट ट्वेंड हरेक्स समय आपको प्लानिंग करते रहना पड़ता है इसको रिवियो करना पड़ता है बड़ बार बर रिवियो करेंगे तो क्या हो का कॉस्ट बढ़ जाएगा ठीक है तो अपन ने दो स्टेप्स कंप्लेट किये इन प्रोजेक्ट प्लानिंग कि अन्यां मतलब प्रोजेक्ट फाइनन्स करते समय आपको क्या कर देखना है पहला उसका फिजिविट स्टेडि करो उसके बाद उसका प्रोजेट प्लानिंग करो तो कितना लंब प्लानिंग करना पड़ रहा है आइडिया के उपर प्लानिंग फिर एक्जविशन कैसे होगा इन बिट्विन क्या होगा एक एंड में क्या होगा हर एक स्टेप को प्लानिंग करना पड़ता है तीसरा क्या है प्रोजेक्ट ट्रिपल बनाना पड़ेगा कि कि इतना कैश्ट लोगा देखो पड़ते हैं तीसरा कि अधिया है करतेश हैं अपने बेएड लेते हैं अब इतना बड़ रिवियो कर लो एं फिर मैं आगला पार्ट क्योंकि थोड़ा बढ़ा है तो लेक्च्चर बहुत बढ़ा हो जाएगा तो यह इतना आभ देखलो फिर अपन अगले लेक्चर में कान्टिन्यू करते हैं थैंक्यू